सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार GA by piyush sir पे। दोस्तों शाम के पांच बज चुके हैं और आपके लिए चुनिंदा current affairs, जो best 200 current affairs जिनके एग्जामिनेशन में आने की संभावना सबसे ज्यादा होती है दोस्तों, वो सिक्स मंथ current अफेयर की क्लास लेकर के मैं हाजिर हूं। RRB CLERK 24 सितंबर, RRB मेंस फर्स्ट अक्टूबर, यानी कि उसका भी रिजल्ट आज आ गया। मैंने शॉर्ट्स भी बनाया है दोस्तों और उसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन में भी दी और मैंने उसकी डिटेल्ड वीडियो भी बनाई है, डिटेल्ड वीडियो भी बनाई है दोस्तों, उसे देख लीजिए। उसके बाद आज जो मैंने चार बजे एक स्पेशल क्लास ली है दोस्तों, वो जीडीपी फोरकास्ट पे है। जीडीपी फोरकास्ट पे है दोस्तों, यानी कि वो क्लास जो मैंने ली है वो आपको किसी कैप्सूल बूस्टर में नहीं मिलेगा, पहले ही बता दे रहा हूं। और अगर और दोस्तों उसमें पढ़ना क्या है, तीन साल के डेटा है तो उसमें पढ़ना क्या है, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस को पढ़ना है, उसके बारे में भी मैंने आपको बताया है डिटेल में। तो दोस्तों जीडीपी फोरकास्ट जो कि मैं कहता हूं कि कभी पढ़ना नहीं चाहिए, जब एग्जामिनेशन एकदम नजदीक आ जाए तो उस समय पढ़ना चाहिए, उस समय जरूर उसको जो है चार बार पांच बार पढ़ लो दो महीने में, तो तुम्हारा रिवाइज हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों वो जीडीपी फोरकास्ट और ऐसे ही मैं रैंकिंग, ऐसे ही आर्मी एक्सरसाइज, यानी अब क्योंकि आपके रिजल्ट आ चुके हैं, लास्ट एकदम काउंटडाउन चल रहा है, कैप्सूल डिस्कशन सैटरडे संडे को मैराथन होगा दोपहर बारह बजे से, और छोटे-छोटे शॉर्ट्स वीडियो आपको इस पर मिलेंगे। जितने भी जीडीपी फोरकास्ट, रैंकिंग और जितने भी स्टैटिक जीके हैं दोस्तों, नेशनल पार्क्स और जितने भी सेंसस और जितने इस सब पे तो मैंने बनाए भी हुए कुछ वीडियो, तो वो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और सिक्स मंथ current अफेयर की क्लास पांच बजे और रात को नौ बजे तो ताबड़तोड़ चल रही है, दो घंटे चल रही है, तो आप लोग उसको ताबड़तोड़ तरीके से करना भी होगा, ओके। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पांच बजे ये क्लास डेली होती है। पढ़ना कैसे है कई लोग पूछते हैं, तो प्लेलिस्ट में जो लेटेस्ट वीडियो है वहां से पढ़ना शुरू कीजिए और जितना पीछे जा सकते हैं चले जाइए। current affairs में ऐसे ही करना है, जैसे प्लेलिस्ट में मैंने एकदम लेटेस्ट से, अ, उसको सेट भी किया हुआ है, तो जितना पीछे जा सकते हो उतना पीछे जाइए दोस्तों, ठीक है, उससे आपका क्लियर होते चला जाएगा। बिल्कुल आज फोर्टीन सितंबर है, हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। दोस्तों जो लोग पहली बार जुड़ रहे हैं Subscribe कर लें, बेल आइकन दबा लें, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और हर जगह आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, मेरी सारी प्लेलिस्ट के भी लिंक दिए होंगे। प्लेलिस्ट खोजने में दिक्कत हो तो होम पेज पे भी है, और दोस्तों आपके प्लेलिस्ट सेक्शन में भी है, डिस्क्रिप्शन में भी है, प्लेलिस्ट हर जगह है, प्लेलिस्ट हर जगह है दोस्तों। कल पंद्रह सितंबर है, एम विश्वेश्वरैया जी का बर्थडे, अच्छा वेरी गुड।
दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो रात को 9 बजे हम लोग बैंकिंग के current affairs को भी करते हैं, सुबह 6 बजे डेली current affairs, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जामिनेशन मंथ में। जैसे एग्जामिनेशन अक्टूबर में है तो सितंबर के current affairs आएंगे, तो भाई साहब सितंबर वाले तुम्हें डिटेल में पूछेगा। तो इसके दो तरीके हैं, दोनों तरीके फॉलो करना है। एक तो प्रतियोगिता दर्पण लेके पढ़ो, ये कैप्सूल पेप्सूल से नहीं चलेगा लेटेस्ट मंथ वाले, और दूसरा तरीका ये है, दो, मतलब दोनों फॉलो करना है कि सुबह के करंट अफेयर क्लास जो सबसे ज्यादा करंट अफेयर की क्लास है वो करिए, ठीक है। तो क्योंकि स्टैटिक जीके के लिए तो आपके पास कैप्सूल आ चुका है और आपको शाम को यहाँ पे क्लास हो ही रही है। वीकली करंट अफेयर की क्लास दोस्तों आज मैंने दोपहर में की है। वीकली करंट अफेयर की क्लास वेडनेसडे को 12 बजे की है दोस्तों, ठीक है। संडे को सुबह 6 बजे होती है पहला पार्ट, दूसरा पार्ट। लेकिन इतने सारे करंट अफेयर इस बार छोड़ने का भी मन नहीं कर रहा है क्योंकि एग्जामिनेशन नजदीक है, तो कुछ भी छोटी मोटी बात भी पूछ सकता है, इसलिए दोस्तों इसका थर्ड पार्ट भी करना पड़ेगा, इसका थर्ड पार्ट भी करना पड़ेगा कल, ठीक है। इसका थर्ड पार्ट भी हम लोग को करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए वीकली करंट अफेयर हो गया दोस्तों। बैंकिंग की क्लास यहाँ पे दोस्तों इसकी प्लेलिस्ट भी मैंने आपको दी है, इसकी प्लेलिस्ट भी अभी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। पूरी प्लेलिस्ट में 50 लेक्चर है, पूरा पढ़ डालिएगा एकदम। बैंकिंग अवेयरनेस, सरकारी योजनाओं की क्लासेस भी चल रही हैं दोस्तों, इसमें भी जो बैंकिंग और अकाउंट से रिलेटेड है वो फटाफट मैं जो है करा रहा हूँ, इस पर भी मैं सेशन लूंगा। कैप्सूल डिस्कशन में तो मैं जो है जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी उसको पहले कवर करा दूंगा, जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी उसको पहले कवर करा दूंगा, ठीक है दोस्तों। क्योंकि उस कैप्सूल में भी पहले क्या पढ़ना है बाद में क्या पढ़ना है ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, वो मैं डिस्कशन करा दूंगा, ठीक है। सैटरडे संडे को सब लोग तैयार रहिएगा दोस्तों। आइए शुरू करते हैं। भारत में 24 हवाई अड्डों के लिए रेडियो उपकरण की सप्लाई के लिए किस देश की रेडियो टेक्नोलॉजी प्रणाली के साथ दोस्तों, रेडियो टेक्निकल सिस्टम के साथ भारत की एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने टाई अप किया है? यानी दोस्तों भारत के एयरपोर्ट्स के लिए रेडियो टेक्निकल सिस्टम कौन दे रहा है? सीधी सी बात है, कौन दे रहा है दोस्तों? ये रशिया दे रहा है। रशिया हमारा मित्र देश है दोस्तों, रशिया सप्लाई कर रहा है। एयरपोर्ट से याद आया दोस्तों, जेवर एयरपोर्ट जो नोएडा में है वो ज्यूरिक की मदद से डेवलप हो रहा है, ज्यूरिक की मदद से। एयरपोर्ट की बात करें तो दोस्तों कोविड नाइनटीन चैंपियन अवार्ड मिला है कोचीन एयरपोर्ट को, और बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड विंग्स 2022 कॉन्टेस्ट में केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट बेंगलुरु को मिला। विंग्स 2022 प्रोग्राम हुआ कहाँ था? बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में हुआ था, ठीक है। बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट घटनाएं हैं जिसे हेली हब गुड़गांव में बना है दोस्तों, हेलीकॉप्टर समिट देहरादून में हुआ है, ड्रोन मेला दोस्तों ग्वालियर में लगा है, भारत ड्रोन महोत्सव जो है वो दिल्ली में हुआ था। तो ये सब भी जानकारी आपको रखनी होगी, ठीक है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? बिल्कुल। चलिए दोस्तों रशिया हमारा मित्र देश है और मॉस्को इसकी कैपिटल है और रूबल इसकी करेंसी है। रशिया के गोर्वो गोर्चोविच जो है, गोर्चोविक नाम है, वो फाइड के हेड बने हैं चेस फेडरेशन के, और उपाध्यक्ष बने हैं विश्वनाथन आनंद। चेस फेडरेशन के उपाध्यक्ष विश्वनाथन आनंद बने। दोस्तों which bank recently partnered with UB for co lending with non banking financial companies? हाल ही में किस बैंक ने एनबीएफसीज के साथ को को लेंडिंग एग्रीमेंट करने के लिए यूबी के साथ पार्टनरशिप की? मैं आपको समझाता हूं दोस्तों। आरबीआई ने सभी बैंकों से कहा है कि आप किसी न किसी एनबीएफसी के साथ टाई अप कर लीजिए और उसके साथ को लेंडिंग मॉडल में आ जाइए, इस विवाह बंधन में बंध जाइए और आप दोनों लोग मिल के लोन दीजिए किसी सेक्टर को, क्योंकि बैंक के पास पैसा है, एनबीएफसी के पास कस्टमर है। एनबीएफसी और बैंक मिल करके अगर लोन देंगे तो एनबीएफसी की फंड क्राइसिस खत्म होगी, एनबीएफसी की भी खत्म होगी, जिसको लोन मिलने वाला है उस सेक्टर की भी क्राइसिस खत्म होगी और मंदी से उबरने में सब मिलके आप सबका साथ सबका विकास हो जाएगा। तो दोस्तों इस चक्कर में कई बैंक एनबीएफसी के साथ टाई अप कर रहे हैं, कई एनबीएफसी बैंक के साथ टाई अप कर रही है आरबीआई के कथनानुसार। तो दोस्तों यहां पे कर्नाटका बैंक ने दोस्तों टाई अप किया है किसके साथ, कौन सी एनबीएफसी है, उस एनबीएफसी का नाम है यूबी। कर्नाटका बैंक ने यूबी के साथ टाई अप किया। कर्नाटका बैंक ने किसके साथ, यूबी के साथ टाई अप किया। कर्नाटका बैंक का हेडक्वार्टर दोस्तों बेंगलुरु में है। महाबलेश्वर एमएस कर्नाटका बैंक के हेड है, कर्नाटका बैंक के हेड है महाबलेश्वर एमएस। ओके, बात समझ में आ गई। तो दोस्तों यूबी को formally CRED Avenue private limited के नाम से भी जाना जाता है। ओके, और कोई अगर आपके डाउट्स हैं, क्वेश्चंस हैं, अभी आपका आज रिजल्ट आया होगा तो आप बहुत चिंतित होंगे, परेशान होंगे, आप पूछ सकते हैं। ठीक है, आपको पीडीएफ चाहिए अगर आ, कैप्सूल हिंदी भाषा में, इंग्लिश भाषा में, तो आप मुझे जो है व्हाट्सएप कर दीजिएगा पर्सनल, मैं आपको भेज दूंगा। व्हाट्सएप आपको करना है किस नंबर पे, तो व्हाट्सएप आपको करना है दोस्तों eight two double nine two eight seven eight one two पे। ठीक है, बायो में भी उसका जो है होगा, ये डिटेल दिया हुआ होगा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए दोस्तों उस शख्सियत का नाम बताइए जिसने हाल ही में मिसेज इंडिया वर्ल्ड का खिताब जीता है। मिसेज इंडिया वर्ल्ड का खिताब जीता है दोस्तों, उस शख्सियत का क्या नाम है? सरगम कौशल। क्या नाम है मेरे भाई? सरगम कौशल ने जीता है। ओके, जम्मू कश्मीर की रहने वाली, कहाँ की रहने वाली है भैया? जम्मू कश्मीर की रहने वाली Sargam Kaushal Mrs India world के विजेता के रूप में। दोस्तों Navdeep Kaur Mrs India world 2021 थी और नेशनल कॉस्ट्यूम विजेता मिसेज वर्ल्ड द्वारा 2022 में इसे इन्हें ताज पहनाया। खैर ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन सरगम कौशल ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं दोस्तों, कहाँ की रहने वाली हैं? जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं। और हम लोग जम्मू कश्मीर पे अब बात करेंगे, ठीक है। जम्मू कश्मीर पे दोस्तों हम लोग बात करेंगे। क्या बात करेंगे मेरे भाई? कि संयुक्त अरब अमीरात ने मिश्री किस्म की चेरी दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात यूएई एक्सपोर्ट हुआ। लुलु ग्रुप जो एम ए यूसुफ अली का है, यूएई की ही कंपनी है जो वहां मॉल्स और ये सारी चीजें बना रही, बल्कि लखनऊ में भी बनाई थी। केरल के रहने वाले एम ए यूसुफ अली यूएई का गोल्डन वीजा पाने वाले पहले भारत पहले भारतीय क्या दुनिया के पहले विदेशी व्यक्ति हैं जिन्हें यूएई ने गोल्डन वीजा दिया दस साल का। दोस्तों इसके बाद यूनिवर्सिटी कॉलेज बर्मिंघम के साथ इनका एमओयू हुआ था, ठीक है। गुलमर्ग की बात करें, गुलमर्ग में विद्या बालन को दोस्त के नाम से दोस्तों फायरिंग रेंज इंडियन आर्मी ने बनाई है। दोस्तों Khelo India winter game, Khelo India winter game दोस्तों, खेलो इंडिया विंटर गेम दोस्तों यही गुलमर्ग में हुआ था। दोस्तों गुलमर्ग में ही दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे बनाया गया जिसका नाम स्नो ग्लू है, ठीक है। दोस्तों यहीं पे ट्यूलिप गार्डन भी है दोस्तों, जो है याद रखिएगा एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन भी यहीं पर है, ठीक है। दोस्तों नॉर्थ इंडिया का पहला इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क भी कठुआ में जम्मू कश्मीर में ही इनॉग्रेट हुआ है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों जो है यहाँ के सेड्यूलिटी सॉल्यूशन फॉर साइबर सिक्योरिटी ने जम्मू यूनिवर्सिटी के साथ टाई अप किया है साइबर फॉरेंसिक और साइबर सिक्योरिटी के लिए, ठीक है। दोस्तों मथुरा की संस्कृति यूनिवर्सिटी ने भी दोस्तों जम्मू के यूनिवर्सिटी के साथ टाई अप किया है। दोस्तों हाथ से बुना हुआ कश्मीरी कारपेट जो क्यूआर कोड वाला जीआई टैग लगा करके जर्मनी भेजा गया ताकि इसकी जो है कोई कॉपी ना कर सके, वरना कोई भी कश्मीर का कारपेट बना बता के बेच रहा है तो क्यूआर कोड वाला भेजा गया। इस क्यूआर कोड में सारे डिटेल होगी, किस कंपनी से कौन सा बुनकर है, कौन सा वीवर है कश्मीर का, जिसने कौन से डिस्ट्रिक्ट से आई है। दोस्तों सांबा डिस्ट्रिक्ट कश्मीर का जो पहला डिस्ट्रिक्ट है जिसने दोस्तों यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत जो आयुष्मान भारत योजना है सेहत स्कीम 100% घरों में इंप्लीमेंट करा दिया, 100% घरों में इंप्लीमेंट करा दिया है दोस्तों।
दोस्तों इसी सांबा डिस्ट्रिक्ट का पल्ली विलेज है जम्मू का, जो कि ऐसा विलेज बन गया है जो भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत बन गया। क्यों? क्योंकि इसने सारे के सारे सोलर एनर्जी से पावर्ड कर दिए, पूरे पूरे गांव को सोलर एनर्जी से पावर्ड कर दिए। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। इसने जो है 90 असेंबली जो है कर दी है, जो यहाँ पे 83 असेंबली थी दोस्तों, विधानसभा थी, वो 90 हो गई है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। 43 सीट्स जो है दोस्तों जम्मू में और 47 सीट्स जो है वो कश्मीर में डेवलप हुई। 43 सीट्स जो है जम्मू में, 47 सीट्स जो है वो कश्मीर में डेवलप हुई है। ठीक है, क्लियर है। चलिए जम्मू एंड कश्मीर में ये दोस्तों रंजना देसाई ने किया है। रंजना देसाई किस ऑर्गेनाइजेशन की हेड है ये आपको बताना है, होमवर्क क्वेश्चन, फटाफट बताइए रंजना देसाई किसकी हेड है। उसके बाद दोस्तों अगर बात करें तो बिल्कुल वीएन यहाँ का जो है, ये वीएन गांव जो है वो पहला जो है वो है 100% वैक्सीनेशन, जेरी हेलमेट पहला मिल्क विलेज है, बिल्कुल सही बात है। जम्मू कश्मीर दोस्तों जो है इसमें भी टॉप किया है फूड, फूड सिक्योरिटी वाला, आज हम लोग पढ़ रहे थे फूड सेफ्टी वाले में, है ना, यूनियन टेरिटरीज में। बस बोट सेवा यहाँ नीदरलैंड से लाई गई है। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के हेड है रंजना देसाई, और उत्तराखंड के यूनिफॉर्म सिविल कोड की भी हैं। बिल्कुल दु-, दुनिया का सबसे जो है ऊंचा जो है आ, वो ब्रिज भी यहीं पर बना है, रेलवे आर्क ब्रिज भी दोस्तों यहीं पर बना है। ठीक है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग ने पढ़ लिया चिनाब नदी पर रतले जल विद्युत परियोजना दोस्तों शुरू हुई है, और दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज चिनाब नदी पर ही है। गुच्ची मशरूम दोस्तों यहाँ का जीआई टैग है, विलो क्रिकेट बैट, कश्मीर का केसर, ये सब दोस्तों यहाँ के जीआई टैग वाले प्रोडक्ट्स हैं, यहाँ के जीआई टैग वाले प्रोडक्ट्स हैं। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें तो national film festival of Jammu and Kashmir भी शुरू हुआ है। दोस्तों श्रीनगर को सिटी ऑफ हैंडीक्राफ्ट और फोक आर्ट चुना गया, श्रीनगर एयरपोर्ट को मेजर एयरपोर्ट चुना गया है। दोस्तों Indira Gandhi memorial tulip garden जो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है, जहाँ ट्यूलिप फेस्टिवल भी होता है, वो भी श्रीनगर में ही है, है ना। श्रीनगर में ही लाल चौक भी है दोस्तों, डल झील है दोस्तों, जिसे कि इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया था, जहां एसबीआई ने फ्लोटिंग एटीएम लॉन्च किया था। तेजस्विनी स्कीम, हौसला स्कीम महिलाओं के लिए, शिखर और शिकारा स्कीम टूरिज्म के लिए। दोस्तों वन ग्राम पंचायत वन डीजी पे सखी यहीं से शुरू हुआ। प्रूफ ऐप यहाँ का ऐप है दोस्तों।
Tourist village network, back to village programme, my town my pride, proof app, statue of peace दोस्तों श्रीलंका श्रीनगर में ही शुरू हुआ है। स्वामी रामानुजाचार्य जी की मूर्ति एक तेलंगाना में लगाई गई थी, हैदराबाद में, जिसे स्टेच्यू ऑफ, अ, वो कहा गया था इक्वलिटी, ये स्टेच्यू ऑफ पीस है जो श्रीनगर में लगाया गया। ठीक है, बात समझ। जेरी हेलमेट यहाँ का पहला डेयरी विलेज है दोस्तों। ठीक है, जम्मू कश्मीर के बारे में दोस्तों जितनी भी चीज़ें जो है हम लोगों ने डिस्कस करनी थी वो कर लिए। ठीक है, जम्मू कश्मीर के राज्यसभा में फर्स्ट मेंबर जो है गुलाम नबी खटमा, वो गुर्जर मुस्लिम है, पहले गुर्जर मुस्लिम है जो राष्ट्रपति मुर्मू द्वारा मनोनीत राज्यसभा में भेजे गए हैं। उम्मीद मार्केट प्लेस दोस्तों यहाँ पे शुरू हुई। स्किल हब इनिशिएटिव दोस्तों यहाँ पे शुरू हुआ है। शेख उल अलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट दोस्तों यहाँ का है, वेरी गुड दोस्तों। यहीं पर दोस्तों भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है वुलर झील, अ, मीठे पानी की झील। खारे पानी की झील तो चिल्का झील है जो उड़ीसा में, मीठे पानी की झील फ्रेश वाटर लेक जो है वो यहाँ पर ही है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गया। आज ही हम लोगों ने फूड सेफ्टी वाला पढ़ा था ना, हम्म, दरबार मूव वहां खत्म किया गया है। हम्म, चलो हो गया, जम्मू कश्मीर बहुत हो गया, चलो आगे चले भैया, वरना जम्मू कश्मीर वाले नाराज हो जाएंगे। ठीक है, जम्मू कश्मीर से अलग लद्दाख हुआ था दोस्तों, और जम्मू कश्मीर के जो है पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर जीसी मुर्मू बने थे। द्रौपदी मुर्मू की तरह वो भी संथाल जनजाति से आते, अब वो सीएजी हो गए, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, और मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर बन गए। दोस्तों दो, अ, यूनियन टेरिटरी बने एक स्टेट को तोड़ के, वो विधानसभा वाला बना था जम्मू कश्मीर, ये बिना लेजिस्लेटिव असेंबली वाला। इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर शुरू से ही राधा कृष्ण माथुर हैं, अभी भी राधा कृष्ण माथुर हैं। लेह दोस्तों इसकी कैपिटल है, जहां पे अभी साइकिलिंग वर्ल्ड कप हुआ, मैराथन हुआ, बहुत सारी चीजें लेह में हो रही हैं दोस्तों। सिंधु दर्शन यात्रा शुरू हुई दोस्तों। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने दोस्तों यहाँ उमलिंगला पास में बावन किलोमीटर की रोड बनाई, उन्नीस हज़ार चौबीस फीट पे, जो Guinness book of world record में दर्ज हुआ। Guinness book of world record में दर्ज हुआ। वैसे तो दोस्तों एक सिंकुला भी बनाया जा रहा है, वो सोलह हजार फीट के द-, पर सिंकुला पे दोस्तों टनल बनाया जा रहा है सोलह हजार फीट की ऊंचाई पर, वो भी सबसे ऊंचा बनेगा, वो भी दोस्तों, अ, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा। लेकिन अभी वर्ल्ड रिकॉर्ड किसके नाम पे है? वो हिमाचल प्रदेश के अटल टनल के नाम पे है, जो रोहतांग पास पे बनाया गया। वो भी लद्दाख से ही जोड़ रहा है रास्ता, लाहौल स्पीति से मनाली तक जुड़ रहा है। वो दस हजार फीट की ऊंचाई पर है वो अटल टनल, वो भी Guinness book of world record, वो भी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनाया।
लेकिन उसको तोड़ देगा सिंकुला टनल, जो क्योंकि ये 16,000 फीट की ऊंचाई पर है। 16,000, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है दोस्तों। लोसार फेस्टिवल लद्दाख का, यून टैब लद्दाख का, बिल्कुल सही बात है। आईटीबीपी के दो महिला जवानों को प्रकृति और दीक्षा को भी बॉर्डर पर डिप्यूट किया गया। आईटीबीपी दोस्तों जो है वो 1962 में आई थी, जब इंडिया चाइना वॉर हुआ था, तो इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की तब से ये चाइना बॉर्डर पे ही रहती है। इंडिया चाइना बॉर्डर को दोस्तों एलएसी कहते हैं, जो लद्दाख का गालवन घाटी वाला जो वो था वो इसी जगह हुआ था संघर्ष, जिसमें मेजर बाबू जो है महावीर चक्र से सम्मानित हुए मरणोपरांत, बिहार रेजिमेंट के थे दोस्तों। हिमालयन फिल्म फेस्टिवल यहाँ, लोसार फेस्टिवल यहाँ, सियाचिन ग्लेशियर दुनिया की सबसे ऊंची युद्ध भूमि यहाँ। इसी सियाचिन ग्लेशियर में टीम क्लॉ गई थी दोस्तों ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम के तहत, वेटरन्स लोग, दिव्यांग लोग सियाचिन ग्लेशियर तक। दोस्तों 100% वैक्सीनेशन, 100% वैक्सीनेशन में पहला स्टेट लद्दाख ही था, स्टेट या यूनियन टेरिटरी जो कह लो। Mobile movie theatre, mobile air traffic control tower का ये मतलब नहीं कि मोबाइल का टावर है या मोबाइल में मूवी देखोगे, मोबाइल का मतलब होता है चलता फिरता, ठीक है, चलता फिरता, चलता फिरता। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? आईटीबीपी और एसएसबी के हेड हैं एसएल थाउसेन, एसएल थाउसेन है। सो आईटीबीपी के जो थे संजय अरोड़ा दिल्ली पुलिस कमिश्नर बन गए, संजय अरोड़ा, ठीक है। हिमालयन फिल्म फेस्टिवल भी यहीं पे मनाया गया, ओके। सिंधु यूनिवर्सिटी भी दोस्तों यहीं पे बनाई जा रही है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात करते हैं सिक्किम की। दोस्तों हम लोग best 200 में कैसे पढ़ते हैं ये भी बड़ा कि सर 6 मंथ current अफेयर कैसे होता है। तो 6 मंथ current अफेयर हम लोग स्टेट वाइज करते हैं, एक स्टेट उठाते हैं, 6 मंथ में क्या क्या बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुई है एक जगह कवर करते हैं जिससे बच्चे को याद रह जाता है। अगर इसी को हम टुकड़े में कराएंगे तो आराम से एक क्वेश्चन देंगे, फिर दूसरा क्वेश्चन देंगे, तीसरा क्वेश्चन देंगे, आपका पूरा एक घंटा बीत जाएगा केवल इसी पेज पे। लेकिन हम लोग चाहते हैं कि एक पेज पे एक जो है राज्य का पूरा 6 महीने में क्या क्या हुआ उसको दे करके आपको दोस्तों रिवाइज ऐसे कराया जाए, ऐसे रिपीटेड रिवाइज कराया जाए कि आपके दिमाग में बस जाए बातें। दोस्तों सिक्किम जिसने ब्लू डूक को स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया, सिक्किम जिसके चीफ मिनिस्टर दोस्तों पीएस गोले हैं, इसके पहले चीफ मिनिस्टर थे दोस्तों पवन चामलिंग, जो कि सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर हैं भारत के किसी भी देश के, भारत के किसी भी देश के।
दोस्तों सिक्किम जो है कैपिटल है गंगटोक की, गंगटोक मतलब सिक्किम की कैपिटल है गंगटोक। दोस्तों गवर्नर है गंगा प्रसाद, तो गंगटोक और गंगा प्रसाद का जो है कि आप आ, मिला भी सकते हो आपस में, ठीक है, क्लियर है। प्रेम सिंह तमांग को ही दोस्तों प्यार से पीएस गोले कहते हैं, ये मत सोच लेना दो अलग अलग चीफ मिनिस्टर है। दोस्तों सैफरॉन जो कि कश्मीर का फेमस है, उसका प्रोडक्शन सिक्किम में भी शुरू किया गया एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत, ठीक है, बात समझ में आ गया। शिवानी करी अम्मी नहीं मानेंगी, अरे अब्बू नहीं मानते थे, अभी अम्मी भी नहीं मान रही है। दोस्तों सिक्किम ने जो है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया आ, आ, जो है यूनियन ऑफ इंडिया को ज्वाइन किया था कब? भारत में दोस्तों वो कब शामिल हुआ था? सिक्किम एक अलग राज्य राजशाही रियासत थी दोस्तों, जिसपे चाइना भी अपनी बुरी नजर रखता था। तो सिक्किम में दोस्तों जो है भारत ने एक्सेशन किया इंदिरा गांधी जी के समय में 16 मई 1975 को, 16 मई 1975 को। तो दोस्तों जो है सिक्किम स्टेटहुड डे इसलिए अपना किस दिन मनाता है? 16 मई को मनाता है। कब मनाता है? 16 मई को मनाता है। दोस्तों सिक्किम भारत का पहला राज्य है, भारत का पहला बायो फार्मिंग स्टेट है। अरे योजना बताएं सर आपको, अम्मी बहिनी योजना, अच्छा ओके। तो दोस्तों जो है यहाँ पे सिक्किम जो है पहला बायो फार्मिंग स्टेट बना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे कंचनजंगा नेशनल पार्क है जो कि हिमालयन श्रेणी का भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी भी है। कहोगे कैसे सर? माउंट एवरेस्ट भारत में है नहीं, और केटू भी पीओके में है, जो गॉडविन ऑस्टिन जिसको कह रहे हो। तो कंचनजंगा ही दोस्तों भारत में है जहां तुम जा सकते हो, हाईएस्ट हिमालयन कैटेगरी की जो सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा, वो हिमालय की सब, तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। और कंचनजंगा नेशनल पार्क जो है दोस्तों भारत में वर्ल्ड हेरिटेज साइट 40 है, 40 में एकमात्र यही है जो मिक्स्ड है। देखो दो तरीके के नेशनल पार्क होते हैं, अरे दो तरीके के वर्ल्ड हेरिटेज साइट होते हैं। एक तो होता है कृत्रिम आर्टिफिशियल, जैसे कि ताजमहल, कुतुब मीनार, ये सब इंसानों ने बनाया। दूसरा होता है दोस्तों प्राकृतिक नेचुरल, जैसे कि तुम्हारा ये सब नेशनल पार्क है, Kanchenjunga national park, Manas national park, ये सब। बात समझ में आ रही, क्लियर है? तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये मिक्स्ड, एकमात्र मिक्स्ड नेशनल पार्क है। सिक्किम के गैंगटोक में ही दोस्तों स्विट्जरलैंड की एक कंपनी है सिकपा, जो दोस्तों स्विट्जरलैंड की है और इंक प्रोवाइड करती है। हाई इंटेग्लियो इंक भारत आरबीआई को नोट छापने के लिए यही प्रोवाइड करती है। एक इंक तो वो बनता है देवास में, एक इंक वर्णिका नाम से मैसूर में भी ओपन किया गया है यूनिट। एक इंक है जो कलर चेंज करता है, वो स्विट्जरलैंड से आता था, उसको पाकिस्तान भी खरीद लेता था। तो स्विट्जरलैंड के सिक्पा कंपनी का नहीं नहीं तुम इंडिया में बनाओ, मेक इन इंडिया, तो गैंगटोक में बनाओ तुम, तुमको पाकिस्तान वाला कुछ कर ही नहीं पाएगा। तो दोस्तों जो है यहाँ पे रिवर तिस्ता जो है यहाँ की जो है सबसे जो है मेजर नदी है, तो रिवर तिस्ता, तिस्ता रिवर की जो ट्रिब्यूटरी है वो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तिस्ता रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है वो जरूर पढ़ लो, ब्रह्मपुत्र की है। बहिनी स्कीम दोस्तों यहाँ पे आई है, अम, अम्मा तो नहीं लिखा है, अम्मी तो नहीं लिखा है, बहिनी स्कीम लिखा है। सैनिटरी पैड्स वेंडिंग मशीन दोस्तों इंस्टॉल किए जा रहे हैं सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स में। Sikkim will host Ranji trophy match for the first time in December. दिसंबर में दोस्तों सिक्किम रणजी ट्रॉफी को होस्ट करेगा और दोस्तों सिक रणजी ट्रॉफी इस बार का एमपी ने जीता है, एमपी ने जीता है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ गई दोस्तों? उबर टेक्नोलॉजी ने जोमैटो के 61.2 करोड़ शेयर कितने करोड़ में बेचकर अपनी पूरी 7.8% हिस्सेदारी बेची है। तो दोस्तों उबर टेक्नोलॉजी ने जोमैटो में अपनी हिस्सेदारी बेच दी है, अपनी पूरी जो उसके पास 7.8% थी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है उबर ने। जबकि उबर और ओला गाड़ी वाली कंपनी है और जोमैटो और स्विगी बेचारी फूड डिलीवरी वाली कंपनी है, लेकिन उबर मान नहीं रहा है, जोमैटो में भी शेयर लिया था, बेच दिया है तीन हजार अट्ठासी करोड़ में, तीन हजार अट्ठासी करोड़ में उबर ने दोस्तों बेच दिया है, ठीक है। जोमैटो और स्विगी पर भी दोस्तों पांच परसेंट जो है वो लग गया है, क्या जीएसटी लगा दी गई है सरकार के द्वारा। दोस्तों मंगल ग्रह की चट्टानों और मिट्टी के नमूनों को पृथ्वी पर लाने के लिए नासा ने किस ग्रह पर दो और मिनी हेलीकॉप्टर लॉन्च किए हैं? ये बढ़िया था गुरु, इसमें तो क्वेश्चन में ही दोस्तों जो है आंसर है। मार्शियन रॉक, मार्शियन रॉक तो मरकरी से आएगा नहीं, वीनस से आएगा नहीं, सैटर्न से आएगा नहीं, मार्स से ही आएगा। नासा के मिशन का क्या नाम है दोस्तों, ये जरूर इंपॉर्टेंट है कि नासा के मिशन का क्या नाम है।
नासा के उस मिशन का नाम है दोस्तों परसिवरेंस। परसिवरेंस मिशन दोस्तों की हेड थी स्वाति मोहन, एक इंडियन नासा में मंगल मिशन की हेड थी। और मंगल मिशन बड़ा ही सक्सेसफुल रहा क्योंकि वहां पे दोस्तों इंजीन्यूटी नाम से एक हेलीकॉप्टर जो है उड़ाया गया था, जो पृथ्वी वासियों के द्वारा किसी और ग्रह पे हेलीकॉप्टर उड़ाने की या उड़ान उड़ने की पहली घटना थी, पहली घटना थी। बात समझ में आ गया, क्लियर है? नासा के जो हेड हैं वो बिल नेल्सन है। बात समझ में आ गई, क्लियर? अब इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो नासा ने राजाचारी को भी अभी भेजा है, नासा ने सुनीता विलियम्स और कल्पना चावला को भी भेजा था। अभी दोस्तों एक और लोग को तैयार कर रहा है, क्या नाम, मेनन करके उनका नाम है। सिरिशा बंदला दोस्तों अभी गई थी वर्जिन गैलेक्टिक की तरफ से, वो नासा की तरफ से नहीं गई थी, वो तो ज़्यादा दूर भी नहीं गई थी, थोड़ा ही दूर गई थी, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे जो है स्वाति मोहन इसकी हेड हैं, बिल नेल्सन नासा के हेड हैं। और दोस्तों हेलीकॉप्टर की उड़ान मंगल ग्रह पे उड़ाई जा रही है। मंगल पे अपने पहले अभियान में सफल होने वाला एकमात्र देश है भारत। दोस्तों नासा 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को जो है आई थी। तो दोस्तों यहाँ पे जो है बात हुई जा रही है मंगल पर दो और मिनी हेलीकॉप्टर लॉन्च किए जाएंगे। नासा की योजना, नासा का परसिवरेंस रोवर डबल ड्यूटी करेगा। रोवर क्या करता है दोस्तों? रोवर जो है एक रोबोट टाइप का जो है पहियों वाला ये होता है। ये देखिए ये रोवर होता है पहियों वाला, इसमें छह पहिए लगे होते हैं। ये टहलता है पूरा ग्रह पे और टहल टहल के इसमें सारे मशीन लगे होते हैं, लेंस लगा होता है, दूरबीन लगा होता है, गड्ढा खोदता है, गड्ढा खोद खोद के मिट्टी निकालता है, उसका नमूना लेता है, है ना। ये देखिए मिट्टी निकाला हुआ है, मिट्टी निकाला हुआ है पूरा। तो दोस्तों ये रोबोट टाइप का होता है रोवर, ठीक है। तो दोस्तों डबल ड्यूटी करेगा और कैश को रॉकेट तक पहुंचाएगा। एक दशक के बाद उन्हें मंगल ग्रह से लॉन्च करेगा। हेलीकॉप्टरों को नासा की इंजीन्यूटी के बाद तैयार किया गया। तो दोस्तों इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर इसका पहला हेलीकॉप्टर था, ठीक है, पहला हेलीकॉप्टर था, ठीक है, जिसने 2021 में मंगल ग्रह पर दृढ़ता के साथ पहुंचने के बाद से 29 उड़ानें भरी थी। अब हेलीकॉप्टर के नए एडिशन में दोस्तों पहिए और हाथ से पकड़ने वाले हथियार भी होंगे, न्यू वर्जन ऑफ चॉपर्स।
दोस्तों मणिपुर सरकार ने लोकटक झील पर सभी तैरते हुए घरों और मछली पकड़ने के ढांचे को हटाने का आदेश जारी किया है। लोकटक झील मणिपुर के उत्तर पूर्वी राज्य में स्थित सबसे बड़ी कैसी झील है? दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे फ्लोटिंग हाउसेज हैं, फ्लोटिंग यानी हाउसेज भी फ्लोट कर रहे हैं, फिशिंग स्ट्रक्चर हैं दोस्तों, ये सब दोस्तों नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये सब घर जो है वहां के कूड़ा फैला रहे हैं, इस झील में कूड़ा फैला रहे हैं दोस्तों, पर्यावरण को प्रदूषित कर रहे हैं। ऐसे यहाँ पे घर बहुत देखे जा रहे हैं क्योंकि टूरिज्म का एक हब हो गया है। फ्लोटिंग हाउसेज ही नहीं है मेरे भाई, फ्लोटिंग नेशनल पार्क भी है। दुनिया का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क दोस्तों मणिपुर में ही है। उसका नाम क्या है बताओ, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूं दोस्तों। एक तो नेशनल पार्क है सिरोही, लेकिन जो फ्लोटिंग वाला है वो कौन सा है दोस्तों? वो है, तुम बताओगे, हम क्यों बताएं। मणिपुर में दोस्तों लोकटक झील कैसी झील है दोस्तों? ये फ्रेश वाटर लेक है, मीठे पानी की झील है। तो ये दोस्तों उत्तर पूर्वी नॉर्थ ईस्ट स्टेट की सबसे बड़ी झील है, लेकिन भारत की सबसे बड़ी जो झील है वो वुलर झील है जो जम्मू कश्मीर में, वो फ्रेश वाटर लेक। लेकिन सबसे बड़ी झील अगर देखा जाए खारे पानी की या सबसे बड़ी झील, तो वो चिल्का झील है, एशिया की सबसे बड़ी है दोस्तों, जहां भी एक सौ छिहत्तर फिशिंग कैट्स जनगणना में पाए गए। एक सौ छिहत्तर फिशिंग कैट्स पाए गए दोस्तों, उनकी जनगणना हुई है उड़ीसा में, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखा जाए तो ये देख सकते हैं फ्लोटिंग घर हैं, कैसे उस पे नाव बने हुए हैं, ये नाव किनारे किनारे हैं, ये टूरिस्टों को टूरिज्म कराते हैं दोस्तों। नेशनल पार्क है तो जानवर भी होंगे, और दोस्तों ये लेक है और इसी में नेशनल पार्क भी है, तो प्रकृति का बड़ा ही मनोरम दृश्य यहाँ पर होता है, ठीक है। और इनको सरकार ने खाली करने का आदेश दे दिया है कि बस निकल लो, हो गया तुम्हारा जितना होना तब हो गया, अब पर्यावरण की रक्षा भी तो करनी है। तो दोस्तों मणिपुर की कैपिटल इंफाल है और एन वीरेंद्र सिंह इसके हेड है। मणिपुर के गवर्नर ला गणेशन हैं दोस्तों, जो कि वेस्ट बंगाल के भी गवर्नर का कामभार संभाल रहे हैं। सवाल उठता है कि वेस्ट बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ कहाँ चले गए? तो वो भारत के फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट बन गए। क्या बन गए? इंडिया के फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट बन गए दोस्तों। तो इसलिए जो है ला गणेशन एडिशनल प्रभार संभाले। एडिशनल प्रभार इस समय आसाम के राज्यपाल भी संभाल रहे हैं जगदीश मुखी नागालैंड के। क्यों नागालैंड वाले आर एन रवि कहाँ चले गए? वो तमिलनाडु चले गए दोस्तों आर एन रवि। अच्छा तमिलनाडु चले गए तो बनवारी लाल पुरोहित कहाँ चले गए? अरे बनवारी लाल पुरोहित पंजाब और चंडीगढ़ का जो है दोस्तों एडमिनिस्ट्रेटर और राज्यपाल का काम संभाल रहे हैं। अच्छा ये बात है, ओके दोस्तों 29 म्यूजियम्स यहां बनाने की बात कही गई है। म्यूजियम्स में बड़ा जोर है म्यूजियम पे बड़ा जोर है दोस्तों। अभी भुज में भूकंप का म्यूजियम बना जो 2002 में लोग मारे गए थे। अभी दोस्तों लोथल में म्यूजियम बन रहा है पुर्तगाल की मदद से, नेशनल हेरिटेज मैरीटाइम म्यूजियम। दोस्तों अभी तीन मूर्ति भवन जवाहरलाल नेहरू के जो घर था वो जवाहरलाल नेहरू का म्यूजियम था, उसमें 14 प्रधानमंत्रियों का म्यूजियम बना दिया गया। अभी दोस्तों नई वाली संसद भवन टाटा प्रोजेक्ट बना रही है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत। दोस्तों उस सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में राजपथ यानी जिसका नाम कर्तव्य पथ है उसके दोनों तरफ सारी बिल्डिंग्स बनाई जाएंगी, पूरा मंत्रालय और सारे विभागों का। दोस्तों वो पार्लियामेंट जो है जो पुराना वाला था, गोल वाला, हार्बर्ट बेकर और जिसे एडविन लुटियंस ने बनवाया था, वो जो है म्यूजियम बन जाएगा, वो भी म्यूजियम बन जाएगा। तो म्यूजियम बहुत बन रहा है भारत में। म्यूजियम अभी देखो दोस्तों बहुत म्यूजियम बन रहा है, तो इसलिए रेलवे म्यूजियम हुबली कर्नाटक में बना, रेलवे यूनिवर्सिटी वडोदरा वाले का नाम गति शक्ति रख दिए, गति शक्ति म्यूजियम, अरे यूनिवर्सिटी। दोस्तों 29 म्यूजियम मणिपुर में बन रहा है। रानी गैदिन्लियू जो कि फ्रीडम फाइटर थी उनके नाम से म्यूजियम बना। दोस्तों जितने भी आज़ादी के फ्रीडम फाइटर थे उनको वहां के महापुरुषों के नाम से 23 एम्स जितने भी हैं पूरे भारत में उनके नाम महापुरुषों के नाम पे रखे जाएंगे। आज़ादी के अमृत महोत्सव में दोस्तों महापुरुषों के नाम से जो आज़ादी की लड़ाई में योगदान दिए उनके नाम से कुछ न कुछ रखा गया है। जैसे कि रानी लक्ष्मीबाई के नाम से झांसी वाला रख दिया गया, ठीक है, राजा शंकर शाह के नाम से यूनिवर्सिटी छिंदवाड़ा वाला रख दिया गया, राजा महेंद्र सिंह के नाम से अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बन रही है नई। ऐसे बहुत सारे हैं, जैसे रानी कमलापति के नाम से दोस्तों हबीबगंज रेलवे स्टेशन, तात्या भील के नाम से इंदौर का पताल पानी रेलवे स्टेशन, बहुत सारे आज़ादी के दीवानों के नाम से दोस्तों बनाया जाए। सांगोली रैना के नाम से बेंगलोर सिटी रेलवे स्टेशन बनाया गया है, ठीक है। शहीद उद्यान बनाया गया है गोरखपुर में, जो चिड़ियाघर है दोस्तों वो शहीद अशफाकुल्ला खान के नाम से बना दिया गया। 15 नवंबर को मना वो क्या कहते हैं भगवान बिरसा मुंडा के नाम से दोस्तों जो है डे मनाया जा रहा है, भगवान बिरसा मुंडा के नाम से डे मनाया जा रहा है। भग मोहाली एयरपोर्ट का नाम शहीद आजम भगत सिंह जी के नाम से रखा जा रहा है, शहीद आजम भगत सिंह जी के नाम से रखा जा रहा है। बात समझ में आ रही है? ले कार्बूजियर की डिजाइन है चंडीगढ़, वो भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। खैर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पौमई दोस्तों जो है वो ड्रग फ्री जोन घोषित हुआ है। पौमई इनहेबिटेड एरिया दोस्तों भारत का पहला इनहेबिटेड एरिया है जो ड्रग फ्री जोन घोषित हुआ है। दोस्तों मणिपुर में ही इंडियन आर्मी ने कोचिंग सेंटर्स जो है डेवलप किए करने के लिए टाई अप किया है मणिपुर गवर्नमेंट के साथ। दोस्तों अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स को तैयारी कराने के लिए, उनकी पढ़ाई को सुचारू रूप से चलाने के लिए। दोस्तों इसी मणिपुर के इंफॉल में हरियाणा ने दोस्तों जूनियर वीमेन नेशनल चैंपियनशिप जीता था, जूनियर वीमेन नेशनल चैंपियनशिप जीता था। तो दोस्तों सवाल ये उठता है कि फिर हरियाणा ने सीनियर वाला मेन जीता था, सीनियर वाला मेल जीता था दोस्तों, सीनियर वाला क्या जीता था, मेन वाला जीता था दोस्तों हॉकी टूर्नामेंट। तो सवाल ये उठता है कि सीनियर वाला वीमेन वाला किसने जीता था हॉकी टूर्नामेंट? तो सीनियर वाला वीमेन वाला हॉकी टूर्नामेंट किसने जीता था दोस्तों? ये उड़ीसा ने जीता था। ये किसने जीता था? उड़ीसा ने जीता था। फिर सवाल आता है कि सीनियर जूनियर सीनियर हो गया, तो ये बताइए कि जूनियर मेन किसने जीता था? तो जूनियर वाला मेन वाला दोस्तों वो यूपी ने जीता था शायद। यहाँ पे मैं आप लोगों से ऑडियंस पोल लेना चाहूंगा, इस लाइफलाइन का यूज मैं करना चाहूंगा। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों मणिपुर की फेस्टिवल देखा जाए तो Lai Haraoba festival, Manipur Sangai festival, Kachai lemon festival, Kachai lemon मतलब कच्चा नींबू, सिरुई लिली फेस्टिवल, लिली दोस्तों जो पौधा है ना वो यहीं पर होता है, सिरुई लिली। और बहुत सारे ऐसे फेस्टिवल होते हैं मणिपुर में दोस्तों जो कि वहां के टूरिज्म को, वहां के जो है बिजनेस को बढ़ाने के लिए होते हैं, वहां के बिजनेस जो है बना बताने के लिए होते हैं। बस यही आज तक याद नहीं हुआ इतना बताने के बाद भी सर। मैं बताता हूं ना मैं कैसे याद किया हूं, तुम हमसे पूछो मैं बताता हूं मैंने कैसे याद किया। देखो महिलाओं को की टीम को कौन स्पॉन्सर किया था? उड़ीसा ने स्पॉन्सर किया था। महिलाओं की टीम को किसने स्पॉन्सर किया था? सीनियर वाला याद कर लो, जूनियर वाला अपने आप याद हो जाएगा। ठीक है, मैं तुमको ट्रिक बताता हूं। महिलाओं को जो है हॉकी टीम में किसने सम्मान दिया? उड़ीसा ने सम्मान दिया। उड़ीसा ने सीनियर में दिखा भी दिया कि उड़ीसा ने जो गलत नहीं किया है, नवीन पटनायक जी ने गलत नहीं किया। इसके बाद आओ हरियाणा में। हरियाणा में बताओ मेल ज्यादा है कि फीमेल ज्यादा है, मेन ज्यादा है कि वीमेन ज्यादा है? यहां सेक्स रेशियो दोस्तों कम है, यानी कि यहां पे दोस्तों जो है एट सेवन नाइन मेन है, अरे वीमेन है, यानी एट सेवन नाइन फीमेल है, तो एक हजार मेल है। तो दोस्तों मेल ज्यादा है, मेल ज्यादा है तो मेल सीनियर हो गए। तो हरियाणा ने मेल में सीनियर में जीता और महिलाएं कम हैं तो महिलाओं में जूनियर में जीता, महिलाओं में जूनियर ने जीता। हम ऐसे याद किए हैं, हम बहुत तगड़ा रिलेट कराते हैं, है ना। अगर हमको नहीं याद हुआ एक दो बार में तो फिर हम जो है साम दाम दंड भेद लगाना शुरू करते हैं, फिर हम कुछ भी बनाते हैं, फिर हम कुछ भी, कुछ भी जो मीम्स नहीं आता कुछ भी, तो हम कुछ भी कर देते हैं। फिर जो बचा वो बचा मेन जूनियर बचा, इसको याद ही नहीं करता हूं, बस इतना याद करता हूं जो बचा वो यूपी का है, जो बचा वो यूपी का है, बस ऐसे याद कर लेते हैं।
सर कल केबीसी देखा, आपके क्वेश्चन बहुत देता है केबीसी में। तो केबीसी में जो है कि क्या करना है, चले जाएं क्या एक दिन? दोस्तों मेघालय पे आते हैं, मेघों का आलय। मेघालय में दोस्तों सबसे ज्यादा बारिश होती होगी, तभी इसका नाम मेघों का आलय है, बादलों का घर है। चेरापूंजी दोस्तों यहीं पर होगा, इसका मतलब जो कि बचपन से हम लोग पढ़ रहे हैं, सबसे ज्यादा बारिश यहां पर होती है, सबसे ज्यादा बारिश होती है। इसके बाद दोस्तों जो है अगर हम लोग बात करें मेघालय का चेरापूंजी हो गया, लेकिन अब तो हम लोग पढ़ने लगे हैं जब बड़े हो गए कि मासिनराम में सबसे ज्यादा बारिश होती है, और चेरापूंजी मासिनराम दोनों अगल ही बगल हैं, दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है यहाँ पे। और इन्होंने दोस्तों 24 घंटे के अंदर 1003 मिलीमीटर बारिश करा के इन 24 आवर्स दोस्तों इन्होंने चेरापूंजी का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है, 24 घंटे की बारिश का भी। ओवरऑल बारिश का रिकॉर्ड तो तोड़ा ही, 24 घंटे में सबसे ज्यादा बारिश का रिकॉर्ड जो चेरापूंजी के नाम से 60 साल से था वो भी मासिनराम ने तोड़ दिया। 1003 मिलीमीटर बारिश हुई है दोस्तों 24 घंटे में वहां पे। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। इसके बाद पिगरी प्रोजेक्ट, पिगरी यानी सुअर वाला, बैकयार्ड पिगरी प्रोजेक्ट आजकल बहुत न्यूज में आ रहा है पिछले एक हफ्ते से। दोस्तों जिंकिंग जेरी जो है, जो रबड़ का ब्रिज है, यहां के आदिवासी लोगों की गजब की ये टेक्निक है। नदी के बीच में दो रबड़ के पेड़ उगाते हैं, 15 साल में ब्रिज तैयार होता है। वो रबड़ के जड़ों को जोड़ते चले जाते हैं दोनों नदी के तरफ के, तने जैसे जैसे उगते हैं उसको जोड़ते चले जाते हैं, और दो मंजिला ऐसा ब्रिज तैयार होता है तने से और जड़ से, रूट से और दोस्तों उसकी ब्रांचेस से। भाई साहब उस पे जो है सौ सौ दो दो साल से वो ब्रिज चल रहा है। ऐसी ब्रिज दोस्तों नॉर्थ ईस्ट में बहुत जगह देखी जाती है। इसे अभी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के टेंटेटिव लिस्ट में जो है जोड़ा गया है, जोड़ा गया है दोस्तों। बात समझ में आ गया, क्लियर है। लिविंग रूट ब्रिज, जीवित जीवित जड़ की ब्रिज। दोस्तों नेशनल टेबल टेनिस चैंपियनशिप यहीं पर हुआ है दोस्तों। दुनिया का सबसे बड़ा टेबल टेनिस टूर्नामेंट इंडिया ने होस्ट किया मेघालय में ही। दोस्तों अभी मेघालय ने यह घोषणा की कि वो अब नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे पे कोई भी टोल नहीं लेगा अपनी जनता से, अपनी जनता से दोस्तों कोई भी टोल नहीं लेगा। उसके बाद दोस्तों अभी इस बार इसको डब्ल्यू एस आई एस अवार्ड मिला, यूनाइटेड नेशन का डब्ल्यू एस आई एस अवार्ड भी मेघालय को मिला है। मेघालय के इंटरप्राइज आर्किटेक्चर इंप्लीमेंटेशन के ई प्रपोजल सिस्टम की वजह से इन्हें W S I S world summit on information society prize 2022 champion project प्राप्त हुआ। तो दोस्तों आगे अगले यानी नॉर्थ ईस्ट पे चल रहे हैं, जब सिक्किम पकड़े हैं तो मेघालय भी पकड़ लो, मणिपुर भी पकड़ लिए और दोस्तों नागालैंड भी पकड़ लिए, सिक्किम हो ही चुका है, जम्मू कश्मीर लद्दाख उधर हो ही चुका है। तो ये सब जो बॉर्डर वाले हैं ना, इधर जो चाइना प्रभावित है, इन सबको आज हम लोग पोस्टमार्टम करके खत्म करते हैं, पोस्टमार्टम करके खत्म करते हैं दोस्तों। नागालैंड की कैपिटल कोहिमा है दोस्तों, चीफ मिनिस्टर नेफ्यू रियो है। हॉर्नबिल फेस्टिवल दोस्तों यहाँ मनाया जाता है। यहाँ पे हनी टेस्टिंग लैब की अभी बनाया गया है दोस्तों। भारत का पहला अभी हनी विलेज मंघर विलेज बना है महाराष्ट्र में, मंघर महाराष्ट्र में। नागालैंड में हनी टेस्टिंग लैब बना है, ठीक है। हनी मतलब शहद। दोस्तों साइबेरियन पक्षी है अमुर फाल्कन, बाज है, ईगल है, उसकी वर्ल्ड कैपिटल इसी को कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आईबीपीएस में पूछ चुका है, जो कि साइबेरियन पक्षी ठंड के समय में आते हैं, जब आपका एग्जाम होता है IBPS CLERK का मेंस, उसी समय वो साइबेरियन पक्षी आते हैं। नॉर्थ ईस्ट में लोग उसका शिकार करते हैं, आईयूसीएन द्वारा उसे रेड लिस्ट में भी डाला गया है। इंटरनेशनल टूरिज्म मार्ट यहाँ पे शुरू हुआ, call your cop mobile app शुरू हुआ, यहाँ तीन नए डिस्ट्रिक्ट बने हैं। अभी दोस्तों छत्तीसगढ़ में 33 डिस्ट्रिक्ट हो गए, थर्टी थर्ड डिस्ट्रिक्ट सक्ती है, थर्टी सेकेंड डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़ है दोस्तों। अभी थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट हो गया, अभी तक तो उनतीसवां जिला पड़ा था, तैंतीसवां भी हो गया, ठीक है जी। दोस्तों यहाँ के मीठे खीरे को, स्वीट ककम्बर को जीआई टैग मिला है। दोस्तों नागालैंड पहला स्टेट है जो पेपरलेस असेंबली बन गया है। एनी नेशनल ई विधान ऐप का यूज किया है दोस्तों, नेवा ऐप का यूज करके पेपरलेस प्रोसीडिंग करने वाला भारत का पहला असेंबली दोस्तों कौन बना है? नागालैंड ही बना है। नागालैंड नागाओं की जगह है दोस्तों, जहां पे स्पेशल प्रोविजन है, यहां पे आम आदमी जाकर के जमीन बिना अप्रूवल के नहीं ले सकता। अंग्रेजों के जमाने से यहां पे ये जो है चल रहा है। दोस्तों South Asian athletic federation cross country championship भी यहीं पर हुई है। असम राइफल और एक्सिस बैंक के बीच में दोस्तों एक टाई अप हुआ है, एनआईईडीओ के साथ मिल करके ये लोग सेंटर ऑफ एक्सीलेंस और वेलनेस खोल रहे हैं। सुपर थर्टी टाइप का, थर्टी चिल्ड्रंस होंगे उसमें, बॉयज और गर्ल्स के दोनों के मिला करके, खासकर गरीबी रेखा के नीचे वाले या जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको सेलेक्ट किया जा रहा है और उनको दोस्तों फ्री रेजिडेंशियल कोचिंग दी जा रही है, यानी एकलव्य मॉडल के आधार पे उनको मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज की तैयारी के लिए प्रिपेयर कराया जाएगा। रेजिडेंशियल कोचिंग का मतलब रहना, खाना, पढ़ना सब एकदम फ्री। जैसे वो वाली पिक्चर देखे थे प्रोफेसर आनंद कुमार वाली ना, रहना खाना सब फ्री, वैसा वाला है ना, ऋतिक रोशन वाला प्रोफेसर आनंद कुमार।
तो दोस्तों भारत के चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन ने जो है अभी एक घोषणा की है कि 18 साल का होने का वेट नहीं करना होगा अपना वोटर लिस्ट में नाम लिखवाने के लिए, क्योंकि 18 साल तो वोट देने की एज होती है। वोटर लिस्ट में नाम लिखवाने के लिए आप अग्रिम आवेदन कर दीजिए 17 साल की उम्र में ही। यानी कि पूछा जा सकता है एग्जाम में कि किस उम्र में आप अग्रिम आवेदन कर सकते हैं, एडवांस में आवेदन कर सकते हैं, एप्लीकेशन दे सकते हैं कि हमारा नाम वोटर लिस्ट में अभी ही 2023 में ही दर्ज करा दीजिए, अभी हम 17 ही साल के हैं, दर्ज करा दीजिए, क्योंकि 2024 में इलेक्शन है, हम वोट डालेंगे वोटर लिस्ट में, उसके पहले मेरा नाम हो जाना चाहिए। शादी की एज दोस्तों लड़कियों की भी 21 साल कर दी गई, यानी अब लड़का लड़की एक समान। पहले लड़का जो है बहका के ले चला जाता था लड़की को 18 साल की उम्र में, है ना, तो 18 साल की उम्र क्यों भैया, शादी की उम्र नहीं है। 21 साल की उम्र को शादी की उम्र कर दिया गया है कि भैया अब दोनों 21 साल के हो तब भागो, थोड़ा मिच्योर हो जाए लड़की और आपकी उम्र के बराबर भी हो जाए, है ना। तो दोस्तों जो है यहाँ पे ईसीआई जो है इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया के वर्तमान जो है मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है इस समय? दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है बताइए। इस समय दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त न सुनील अरोड़ा है, न ओम प्रकाश रावत है, न सुशील चंद्रा है, राजीव कुमार है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके, के के कह रहे पता नहीं कौन बहकाता था सर। सर पर अब लड़की 17 साल में ही लड़कों को भगा ले जा रही है। भगा कहाँ ले जा रही है जी? तुम खुद जो है उसके पीछे पीछे जा रहे, उड़ती फिरूं चलती फिरूं मस्त गगन में। तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये चीज चेंज हुआ है, चुनाव आयुक्त हमारे देश के कौन बन गए हैं? सुशील चंद्रा की जगह दोस्तों राजीव कुमार बन गए। ठीक है, ओके दोस्तों eighteenth India US joint military exercise युद्ध अभ्यास ये अक्टूबर में दोस्तों भारत में किस राज्य में होने वाला है? युद्ध अभ्यास दोस्तों ये जो है किस जगह होने वाला है, फटाफट बताइएगा दोस्तों, फटाफट जो है होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ उत्तराखंड में, देखो भाई लड़की तुमको कभी प्रपोज करी है? लड़की बहुत कम प्रपोज करती है, लड़का एकदम जो है कि एकदम ऐसा हो कि एकदम नहीं इसको खोया ही नहीं जा सकता, एकदम पहले ही पकड़ लो तभी लड़की प्रपोज करती है, वरना लड़की के अंदर पेशेंस बहुत है, वो नहीं प्रपोज करेगी, तुम ही पीछे पीछे जाओगे। तो कौन बहका रहा है किसको, कौन किसको बहका रहा है बताओ? वह आपके आप जो है उसके जाल में फंसते चले जाते हैं, फिर आप प्रपोज करते हैं, लड़की नहीं प्रपोज करती है आपको।
ठीक है, तो दोस्तों जो है युद्धाभ्यास ये उत्तराखंड में होने वाला, कहां पे होने वाला है? उत्तराखंड में होने वाला, इंडिया और अमेरिका के बीच में। दोस्तों ये एटीन्थ एडिशन है युद्धाभ्यास, ठीक है, ये उत्तराखंड के औली में होने वाला है। औली दोस्तों केदारनाथ के पास ही पड़ता है। औली भी बहुत खतरनाक जगह है, बहुत बढ़िया हिल स्टेशन है दोस्तों, सलमान खान का बहुत फेवरेट जगह है। तो यहाँ पे लोग युद्धाभ्यास कम करेंगे, ये सब जो है ठंडी का मजा ज्यादा लेंगे, हिल स्टेशन का जो है मजा जो है ज्यादा लेंगे। दोस्तों किसने 2022 फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट में शीर्ष स्थान हासिल किया है? Which corporation has top the 2022 Fortune Global 500 list? तो दोस्तों यहाँ पे जो फॉर्च्यून 500 ग्लोबल लिस्ट है इसमें वॉलमार्ट ने टॉप किया है। दोस्तों इसी वॉलमार्ट ने फ्लिपकार्ट को खरीदा, इसी फ्लिपकार्ट ने दोस्तों सिंगापुर से इंडिया अपनी हेड ऑफिस शिफ्ट करी है। इसी फ्लिपकार्ट में से दोस्तों बंसल ने, सचिन बंसल ने या बिन्नी बंसल ने, किसी एक ने, सचिन बंसल नहीं शायद, अभी टेंसेंट, चाइना की टेंसेंट कंपनी को अपना शेयर बेचा है। इसी दोस्तों फ्लिपकार्ट ने फिर फोन पे भी शुरू किया, समीर निगम उसके हेड है, बेंगलोर जो है उसका हेडक्वार्टर है। और इसी दोस्तों फोन पे ने आमिर खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना। फोन पे इस समय सबसे बढ़िया पीपीआई के रूप में चल रहा है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। वॉलमार्ट दुनिया की सबसे बड़ी रिटेल मार्केट वाली कंपनी है। रिटेल मार्केट वाली सबसे बड़ी कंपनी कौन सी है? वॉलमार्ट है। ठीक है, क्लियर है, बस समझ में आ गया। हमारा 200 प्लस वाला 2019 में मस्त चल रहा है। अच्छा, अभी 2019 का अभी तक चल रहा है, तुम लोग तो सेलेक्ट हो गए ना 2019 वालों, हैं दोस्तों। 2019 में तो गजब ही हुआ था। हम लोग जो है पढ़ रहे थे, IBPS CLERK का एग्जाम था अगले दिन, हमने कहा 2 घंटा पढ़ाएंगे। अब वो मैराथन जो पढ़ाए भाई साहब, अभी देखो कल भी एक बच्ची ने, टीना ने मैसेज डाला था, सर हम लोग को 50 में से 30 क्वेश्चन मिले थे, 50 में से 30 क्वेश्चन, और जो आखिरी दिन नहीं पढ़ा था उसका जो है कि ठंड। और तब से best 200 इतना सफल हो गया, इतना नाम हो गया था कि हम लोग ने best 200 नाम हमेशा रखा कि चलो भाई नाम best 200 ही रखते हैं। Who has been appointed as the new CFO of the fintech startup Bharat Pay? Fintech startup Bharat Pay के नए सीएफओ के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो दोस्तों ये नलिन नेगी को अपॉइंट किया गया। नलिन नेगी को दोस्तों यहाँ पे भारत पे के सीएफओ के रूप में अपॉइंट किया। दोस्तों ये भारत पे था ना जिसके non executive chairman Rajnish Kumar बने थे। रजनीश कुमार जिन्होंने custodian of the trust book लिखी, एसबीआई के पूर्व चेयरमैन।
एसबीआई के एक पूर्व चेयरमैन अरुंधति भट्टाचार्य जो पहली महिला चेयरमैन थी, उन्होंने भी एक बुक लिखी है इंडोमिटेबल। यही रजनीश कुमार दोस्तों एल एन टी इन्फोटेक के भी बोर्ड में गए, एचएसबीसी के भी बोर्ड में गए, ओयो के भी बोर्ड में गए दोस्तों, बहुत सारी कंपनियों के बोर्ड में गए, भारत पे के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बन गए, आंध्र प्रदेश के एडवाइजर भी बने थे रजनीश कुमार, है कि नहीं? बात समझ में आ रही है दोस्तों? कौन, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने राज्य की सभी आड़ी बाड़ी में बच्चों को दूध और अंडे उपलब्ध कराने के लिए महिला एवं बाल विभाग की एक परियोजना का उद्घाटन किया? तो दोस्तों फटाफट इसका आंसर दीजिए। Which state union territory has inaugurated the project of the Women and Child Development Department to provide milk and eggs to children at all Adivadi in the state? पड़ता है, कहां पड़ता है? आड़ीबाड़ी में। तो दोस्तों आंगनबाड़ी को आड़ीबाड़ी बोलना ही अच्छा लगता है। विकास शाह जी आप बिल्कुल याद है हम लोग को, आपका फोटो तक नहीं चेंज हुआ है, बिल्कुल याद है सर। मैं आ, याद हूं कि नहीं सर आपको? मैं बहुत हैप्पी हूं कि आपने अपना न्यू चैनल खोला है, अब कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा सर। आप सच में सर बहुत नॉलेजेबल हैं, कोई अंत नहीं है। Google sir, thank you Vikas. Google sir तो आप लोगों ने ही नाम दिया है और आप बाकी लोगों का मार्गदर्शन करिए। अब बताइए कि आप विकास शाह जी किस बैंक में सेलेक्ट हुए हैं और कैसा चल रहा है ज़िंदगी आपका, कैसी जो है ज़िंदगी आपकी चल रही है। तो दोस्तों हमने हमेशा से जो है, अच्छा हाँ ये बात सही है कि जब ये लोग तैयारी करते थे तो हम लोग एक या दो ही लेक्चर ले पाता था मैं, क्योंकि चैनल में रिस्ट्रिक्शंस थे, क्योंकि बाकी टीचर भी हैं तो आप कैसे पढ़ाओगे। अब इस बार अपने पास रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कितने भी लेक्चर ले सकते हैं, कितने भी लेक्चर ले सकते हैं, कितने भी घंटे पढ़ा सकते हैं, पूरा चैनल अपना है और इसमें एक भी जो है संकरण प्रजाति नहीं है, किसी और का फेस नहीं है, पूरे का पूरा PIYUSH SIR ने तुम्हें पढ़ा डाला है, तो एकदम टेंशन नहीं लो। <laughs> यूट्यूब पे कौन, हाँ सही बात है, गूगल पे फोटो कौन चेंज करता है। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे जो है दोस्तों आंसर जो है तमिलनाडु नहीं है, इसका आंसर केरल है दोस्तों। तमिलनाडु, मैं इतने देर से वेट इसीलिए कर रहा था कि तुम लोग तमिलनाडु बताओ, तो तमिलनाडु नहीं है। एसबीआई PO कब तक आएगा? पहले एसबीआई क्लर्क खत्म हो जाएगा, एसबीआई PO आ जाएगा, टेंशन का है को, अभी बहुत टाइम है। अभी IBPS CLERK दोगे, फिर IBPS PO दोगे, फिर जो है एसबीआई क्लर्क दोगे, तब एसबीआई PO आएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है कि नहीं?
तो दोस्तों यहाँ केरल आंसर है, तमिलनाडु नहीं है। अगर ब्रेकफास्ट योजना होती तो होता, ब्रेकफास्ट योजना होती तो तमिलनाडु आंसर होता। आंगनबाड़ी में अंडे और दूध की योजना शुरू की है, वो केरल ने शुरू की है। तो इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका आंसर आप तमिलनाडु टिक कर दोगे तो वो गलत हो जाएगा। तो ब्रेकफास्ट योजना तमिलनाडु है, लेकिन ये योजना जो है, ये दूध और अंडे की योजना, ये दोस्तों केरल ने लॉन्च किया है, पी विजयन ने लॉन्च किया है। केरल की दोस्तों जो पुरानी हेल्थ मिनिस्टर थी कुमारी शैलजा, जिसने कोविड नाइन्टीन में बड़ा केरल को कंट्रोल किया था, उनको रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिल रहा था, उन्होंने अस्वीकार कर दिया कि हमको नहीं चाहिए रेमन मैग्सेसे अवार्ड। उनको उन्होंने कहा रेमन मैग्सेसे, अवधेश शुक्ला कह रहे हैं केरला ही तो बताया है। अच्छा, जिसने बताया है वो बहुत अच्छा किया है, ठीक है। वो अपने दाहिने पॉकेट में से दस रुपया निकाल के बाएं पॉकेट में डाल ले इनाम स्वरूप। केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम है, चीफ मिनिस्टर पी विजयन है, आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के दोस्तों क्या है बताओ, क्या है? गवर्नर है। क्या है दोस्तों? गवर्नर है। सिक्किम हम लोग पढ़ चुके हैं, केरल हम लोग को मिल जाएगा, हाँ मिल जाएगा केरल। तो केरल की जो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम है, पी विजयन गवर्नर है, आरिफ मोहम्मद खान दोस्तों गवर्नर है, पी विजयन मुख्यमंत्री हैं। पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट यहाँ शुरू हुआ है, नॉलेज इकोनॉमी मिशन यहाँ शुरू हुआ है, स्मार्ट किचन योजना और वन स्कूल वन आईएएस योजना, ये तो पूछ भी चुका है, इसे आरिफ मोहम्मद खान ने ही शुरू किया था। दोस्तों केरला के टूरिज्म को पाटा अवार्ड मिलता है, हमेशा बेस्ट अवार्ड मिलता है। प्रोजेक्ट स्ट्रीट दोस्तों इसी ने शुरू किया था। अब भारत का हर चीज में पहला रहना चाहता है, ये पहला पहला ड्रोन फॉरेंसिक लैब इसी का, पहला international women trade centre Kerala ने ही शुरू किया, भारत का पहला केवल महिलाओं वाला पार्क जेंडर पार्क इसी ने शुरू किया, भारत की पहली हंड्रेड परसेंट डिजिटल यूनिवर्सिटी इसी ने शुरू की, भारत का पहला ह्यूमन मिल्क बैंक, भारत का पहला हार्ट फेलियर बैंक, सब्जियों पर एमएसपी निर्धारित करने वाला पहला राज्य यही है, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी शुरू करने वाला पहला राज्य यही है, पहला अपना खुद का इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है सरकारी जो है शुरू करने वाला यही है, पहली ऑनलाइन कैब सर्विस देने वाला राज्य यही है दोस्तों, यानी सरकार दे रही है ऑनलाइन कैब सर्विस, ठीक है। दुनिया के 50 ग्रेटेस्ट प्लेसेस में, टाइम्स मैगजीन के 50 ग्रेटेस्ट प्लेसेस में दोस्तों केरल का नाम है। अहमदाबाद सिटीज में अहमदाबाद का, अहमदाबाद और केरल ये अभी टाइम्स के वर्ल्ड 50 ग्रेटेस्ट प्लेसेस में ये इन दोनों का नाम आया है। दोस्तों भारत का पहला ओटीटी प्लेटफॉर्म लाने वाला जो सरकार कोई अगर ला रही है state owned over the top platform C space, वो केरल ही लेके आया। यानी हर चीज में पहला, पहला लिटरेसी रेट में भी, है ना। हंड्रेड परसेंट डिजिटल बैंकिंग करने में भी दोस्तों इसके पांच जिले आ गए। इसके बाद दोस्तों अगर देखा जाए पहला हंड्रेड परसेंट बैंकिंग वाला पलक्कड़ था। इसके बाद देखा जाए दोस्तों तो ये सेक्स रेशियो में भी सबसे ज़्यादा एक हज़ार चौरासी महिलाएं हैं यहाँ पे प्रति एक हज़ार पुरुषों पर, ठीक है। तो हर चीज़ में दोस्तों ये क्या रहना चाहता है, पहला रहे। केरल के ही दोस्तों एम ए यूसुफ अली हैं जो लुलु मॉल पूरे देश भर में बना रहे हैं, ठीक है। यूएई में चले गए थे उनके चाचा के यहाँ तेरह साल की उम्र में गोल्डन वीजा पा गए वहां पे। गोल्डन वीजा पाने वाले पहले जो है दुनिया के शख्स वही हैं, ठीक है। लखनऊ में नमाज विवाद उन्हीं के में हुआ था दोस्तों, उन्हीं के मॉल में। फर्स्ट पेपरलेस कोर्ट दोस्तों जो है वो यहाँ पे केरल ने ही जो है कि केरल का ही कोर्ट बना है। यहाँ के स्टार्टअप मिशन को दोस्तों गूगल के साथ टाई अप किया गया है, ठीक है दोस्तों। यहाँ नेहरू बोट रेस ट्रॉफी भी होती है, केरल में ही नेहरू बोट रेस ट्रॉफी भी होती है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम है दोस्तों। यहाँ पे वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट मुजरिस शुरू हुआ है दोस्तों कोची केरल में, भारत का पहला सिटी है जहां वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट शुरू हुआ है। कोचीन शिपयार्ड ने भी दोस्तों जो है, कोचीन शिपयार्ड ने ही दोस्तों आईएनएस विक्रांत बनाया है। इसी कोची में ही दोस्तों मोदी जी जाकर के पैंतालीस सौ करोड़ की कोची मेट्रो परियोजना को शुरू किए, आईएनएस विक्रांत का उद्घाटन किए और नई नेवी का नया वाला निशान झंडा दोस्तों इन्होंने इनॉग्रेट किया मोदी जी ने इसी केरल में जाकर के। उस नए झंडे में दोस्तों सेंट जॉर्ज क्रॉस हटा दिया गया है जो उन्नीस सौ पचास में आया था, और फिर दोबारा दोस्तों फिर से दो हज़ार चार में आ गया था, दो हज़ार एक में हटाया गया, दो हज़ार चार में वापस आ गया, लेकिन इस बार उसके सेंटर में सत्यमेव जयते वाला अशोक स्तंभ था, अशोक स्तंभ था, सत्यमेव जयते उसमें दो हज़ार चौदह में ऐड हुआ। अब वो पूरा क्रॉस ही हटा दिया गया दोस्तों और उसकी जगह अष्टकोणीय दोस्तों एक जो है वो बनाई गई है नीली कलर की आकृति जिसमें गोल्डन कलर का बॉर्डर है। अष्टकोण मतलब आठ दिशाएं दोस्तों जो रिप्रेजेंट करता है, ऑक्टागोन है दोस्तों। ये शिवाजी की दोस्तों नेवी के साइन से प्रेरित है। शिवाजी की अपनी मराठा सेना की भी नेवी थी जिसमें अष्टकोण दोस्तों था, जिसमें दो जो है लेयरिंग की दोस्तों अष्टकोण में डिजाइन थी, उसको लिया गया। उसके बाद नेवी के अपने जो है साइन को लिया गया है जिसमें कि एंकर है, जो जहाज में दोस्तों जहाज रोकने के काम आता है एंकर। और दूसरा जो है दोस्तों उसमें आ, वो भी लिखा हुआ है, क्या नाम है उसमें, अशोक स्तंभ भी है, उसमें नेवी का आदर्श वाक्य भी है, वो क्या वरुणम वरुण करके कुछ आदर्श वाक्य है उसका, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गया।
दोस्तों इसी जो है केरल में जो है देखा जाए तो शोला नाम से साले नेशनल पार्क हैं, शोला नाम से सारे नेशनल पार्क हैं, ठीक है। अनामुड़ी नेशनल पार्क है, मथिकेट्टन नेशनल पार्क है, पेरियार नेशनल पार्क है, ई रविकुलम नेशनल पार्क है, ई रविकुलम नेशनल पार्क है दोस्तों, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, ठीक है, पेरियार नेशनल पार्क है दोस्तों, ठीक है, मेथिकेट्टन नेशनल पार्क है। तो जिस भी नाम के आगे 16 लगा हो दोस्तों तो बस क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? वरुण नाम से दोस्त, वरुण नाम से एक ड्रोन भी, पायलटलेस ड्रोन का उद्घाटन हुआ था, लेकिन वो हुआ था आपका मुंबई में, ठीक है, अरे दिल्ली में जो नेवी का जो है इनोवेशन वाला सेमिनार हुआ था उसमें हुआ था। सागर नाम की कंपनी ने वो पायलटलेस ड्रेन, ड्रोन बनाई है वरुण नाम से, ठीक है। अभी तुम लोग वहीं पे हो क्या? रामसर साइट 75 है। अभी दोस्तों जो है कि तुम अभी उसी पे अटके हो, केरल पे ही, केरल के कोचीन में ही अटके हुए हो। कोचीन एयरपोर्ट दुनिया का पहला हंड्रेड परसेंट सोलर पावर से चलने वाला एयरपोर्ट है, जिसे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने दिया था champion of the earth award, ठीक है। और, और जानना चाहते हो दोस्तों, केरल ही जो है पहला सोलर पावर से चलने वाला ट्रेन भी दिया है। और जानना चाहते हो कि बस कोचीन शिपयार्ड ने अभी कलकत्ता में हुगली नदी किनारे एक शिपयार्ड को खरीदा है, ठीक है। बस फेडरल बैंक दोस्तों अलुआ कोच्चि केरल में ही उसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। बहुत हो गया केरल पे, अब बस करो, केरल बहुत हो गया। तो दोस्तों केरल भी बहुत हो गया और आज का सेशन भी बहुत हो गया। चलो थैंक यू सो मच। नए टाइम आउट खुद ही हो गया है, टाइम आउट खुद ही हो गया है दोस्तों। अब टाइम आउट करने की जरूरत है, बस तुम लोग लाइक कर दो, शेयर, शेयर कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद बच्चों तक हमारे चैनल को पहुंचाओ। बस यही गुरु दक्षिणा है, क्योंकि गुरु दक्षिणा नहीं दोगे तो गुरु दक्षिणा तुम बाकी चैनल पे जा जाके खरीद रहे हो ना पेड कोर्स, हम तो नहीं दे रहे पेड कोर्स ना। तो दोस्तों गुरु दक्षिणा तो देनी पड़ेगी। गुरु दक्षिणा क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चैनल के बारे में बताइए, जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं, जो भविष्य में करेंगे, जो बेसिक से बैंकिंग पढ़ना चाहते हैं, जीए पढ़ना, गुरु दक्षिणा यही है कि उनको सब्सक्राइब करवाइए, उनको बताइए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, तुम्हारा जो है जीवन जो है मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, मोक्ष की प्राप्ति। और इस समय जरूरत है, आज जिनका जिनका रिजल्ट आया उनको जरूरत है, उनको बता दोगे तो तुमको दुआएं भी देंगे, वाह। क्योंकि यहाँ हम लोग ने पिछले तीन महीने में इतना बोया है ना कि अब वो काटेगा, इतने लेक्चर उसको यहाँ मिल जाएंगे अपडेटेड कि अब वो आराम से पढ़ाई कर लेगा, अब वो आराम से दोस्तों पढ़ाई कर लेगा, ठीक है, क्लियर है।
तो बस आपको गुरु दक्षिणा देनी है, वरना कर्ण वाला हाल हो जाएगा। कर्ण का क्या हाल हुआ था मालूम है ना? परशुराम जी को गुरु दक्षिणा नहीं दिए थे, बस अंतिम समय में उनको विद्या याद ही नहीं आई। तो अंतिम समय विद्या नहीं याद आएगी तो गड़बड़ा जाएगा, अर्जुन मार देगा गले में। तो दोस्तों इसलिए आप लोग गुरु दक्षिणा दीजिए, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब, ये चार चीज होती हैं जो गुरु पीयूष जी को आपसे चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए। सोना चांदी पैसा क्या करोगे तुम, क्या करेंगे हम, ठीक है। चलो ओके बाय बाय। दोस्तों आप लोग जिस दिन कहोगे कि सेशन लीजिए उसी दिन मैं सेशन लूंगा, और सैटरडे और संडे को लेकिन कैप्सूल मैराथन के लिए तैयार रहिएगा, वरना मैं बीच में भी रोक दूंगा। अगर आप लोग टाइम लेके नहीं आए और अगर आप लोग एक घंटे के बाद भागने लगे तो मैं रोक दूंगा। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज़्यादा प्यार हो जाता ये दिल सह नहीं पाता। तो बस ये जान लीजिए। ओके चलो, खुश रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, व्यस्त रहो। Bye, take care, love you all.